हेलो दोस्तों, मैं रामदेव आप सभी का स्वागत करता हूं Knowledge गुरु जी पर। जैसा कि आप सभी थंबनेल देख रहे हो, हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग तो एक बड़ी अपडेट आई है। Hssc ITI instructor है और Haryana Police समेत अन्य जो भी भर्तियां आपकी पेंडिंग है उन सभी के लिए ये अपडेट रहने वाली है। तो आप को इस वीडियो में पूरी अपडेट दी जाएगी और साथ ही क्या है जो एसआई का पेपर दोबारा होगा या नहीं होगा इस विषय पर भी इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ही क्या बेल के आइकन को प्रेस करें ताकि इस चैनल से कोई भी न्यू वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आ जाए। तो ये आप देख सकते हैं, पुलिस पदों पर हुई धांधली के आरोप निराधार, असफल कैंडिडेट कोचिंग सेंटर्स यूट्यूबर्स फैला रहे अफवाह, भोपाल सिंह खत्री। ठीक है, तो इन्होंने अपना पल्ला है भाई झाड़ लिया है कि जो पुलिस भर्ती में धांधली की बात है वो धांधली नहीं हुई है। कुछ जो आपके कोचिंग सेंटर है, कुछ यूट्यूबर है और कुछ जो आपके कैंडिडेट है जो फेल हुए हैं वो इसमें क्या है धांधली की अफवाह उड़ा रहे हैं। तो इसमें पूरी अपडेट मैं आपको बता देता हूँ। और 31 मार्च 2022 तक 25,000 पदों पर भर्तियां करने का लक्ष्य है। ठीक है, यानी मार्च तक आपकी जो भर्तियां हैं, आपकी जितनी भी पेंडिंग भर्तियां रहेगी वो आपकी पूरी करने का इन्होंने लक्ष्य रखा गया है। यानी फाइनल रिजल्ट इनका है वो इकतीस मार्च से पहले पहले दे दिया जाएगा और ज्वाइनिंग भी इनको दे दी जाएगी। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन द्वारा पुलिस विभाग के विभिन्न पदों के लिए कराए गए सवाल के घेरे में है। परीक्षा में धांधली के आरोप विपक्ष कैंडिडेट लगा रहे हैं और पंजाब केसरी बातचीत के दौरान इन सवालों कमीशन के चैयरमेन भोपाल सिंह खत्री ने क्लेरिफिकेशन देते हुए विराम लगा दिया है और बातचीत से कुछ अंश आपके सामने प्रस्तुत है। तो पहले आपका क्या कुछ एग्जाम को लेकर हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग पर उंगलियां उठ रही है, ऐसा क्यों है कि इससे कितनी सच्चाई है? तो इसमें आप देख सकते हैं ये आपका जो मेल कांस्टेबल वाला मुद्दा है और फीमेल वाला है वो भी इसमें है। पिछले कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर फीमेल सब इंस्पेक्टर के लिए हुई परीक्षा में धांधली की अफवाहें रही। 26 सितंबर को मेल जो कांस्टेबल का हुआ उसमें तीन सेंटर में कोई अलग सेट खुल गया था, इस वजह से दोबारा से एग्जाम करवाया गया जिसमें से 580 बच्चों को बुलाया गया, लेकिन 350 परीक्षा में बैठने में सहमति दे दी और उससे अफवाह उड़ी कि HSSC की सिफारिशों और अपने चहेतों को तेरह के पेपर में बिठाया गया और अफवाह असफल कैंडिडेट कोचिंग सेंटर्स यूट्यूबर ज़्यादा फैला रहे हैं। और 26 को पूरे हरियाणा में होने वाले पेपर है साढ़े सात सौ से अधिक बच्चों ने साठ से अधिक अंक लिए हैं। दोनों ही दिन ली गई परीक्षा में लगभग बराबर है। ठीक है, पारदर्शिता के उदाहरण की अगर बात करें तो इसमें धांधली की बात थी वो उन्होंने कर दिया। नायब तहसील कानून की परीक्षा वो कब तक होगी, तो इसमें परीक्षा की अगर बात करें, हमारे जो आयोग बनने के बाद हम लगभग पैंसठ कैटेगरी के एग्ज़ाम ले चुके हैं और हम कोई भी छुट्टी वाला दिन चाहे शनिवार रविवार भी हो या फिर हमारा चौदह नवंबर को एग्ज़ाम है, फिर सत्रह अठारह उन्नीस दिसंबर को एग्ज़ाम है, हम सिर्फ उस दिन को टालते हैं जिस दिन H S S C, U P S C या किसी और का एग्ज़ाम है, तो उसमें क्या है कलेश न हो। इकतीस मार्च 2022 तक कितनी भर्तियों की संभावना है, तो इसमें आप देख सकते हैं अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा और कोई अड़चन नहीं आई, कोई कोर्ट केस नहीं गया या कोई बड़ा कारण नहीं होया तो पच्चीस हज़ार का टारगेट है। नॉर्मलाइजेशन शब्द की अगर बात करें तो आप देख सकते हैं नॉर्मलाइजेशन एक फार्मूला है जो कि सॉफ्टवेयर में फिट है और उससे प्रतिशत निकाली जाती है। यह अफवाह उड़ रही है कि बच्चों के नंबर कम कर दिए गए हैं और ये क्लियर करना चाहता हूँ कि नॉर्मलाइजेशन बच्चों को फ़ायदा तो ज़रूर हो जाता है लेकिन किसी को नुकसान भी हो सकता है। ठीक है, इसमें मना नहीं करे, किसी को नुकसान भी हो सकता है, किसी को अगर फ़ायदा होता है तो। डिमांड सिलेबस की लगातार कर रहे हैं मांग, तो आप क्या सोचते हैं? ठीक है, सिलेबस की बात अगर देखें तो यह कैंडिडेट और जनता की बड़ी मांग है कि कई बार बच्चों मैंने कमेंट पढ़े Hssc में अनपढ़ लोग लगे हुए हैं, लेकिन मैं बताना चाहता हूं कि हम उस विभाग के क्राइटेरिया क्लेरिफिकेशन को फॉलो करते हैं जिससे पदों की भर्ती होती है। हरियाणा में सभी विभागों के सिलेबस में अंतर है। पुलिस, बिजली विभाग, शिक्षा विभाग इत्यादि विभागों के लिए क्या है अलग अलग रूल्स है। इस बात को ध्यान में रखते हुए मैंने चीफ सेक्रेटरी को एक पत्र लिखा है और हरियाणा के सभी विभागों को ऑपरेटिव लेटर लिखे और सभी अपनी सर्विस रूल्स में बदलाव करें। कम से कम पिचहत्तर फीसदी सिलेबस सभी विभागों का एक जैसा हो और पच्चीस फीसदी जो सिलेबस है वो उनका एक जैसा हो। ठीक है, तो इसमें मेन बात यही है कि आपकी जो पेंडिंग भर्तियां हैं अगर ठीक ठाक रहा, जितनी भी आपकी पेंडिंग भर्तियां हैं वो आपकी इकतीस मार्च 2022 से पहले पहले ज्वाइनिंग है वो दे दी जाएगी। और जो मेल कांस्टेबल वाला एग्ज़ाम है तो ये इनमें कोई बात नहीं कर रहे कि दोबारा पेपर लेंगे। ये कह रहे हैं भाई जो कैंडिडेट असफल हुए हैं और जो कैंडिडेट आपके फेल हैं और यूट्यूबर है, कुछ कोचिंग सेंटर वाले हैं जो कि ये अफवाह फैला रहे हैं। और जो धांधली की अगर बात की जाए तो धांधली से ये क्या है मना कर रहे हैं भाई, इसमें बिल्कुल साफ पल्ला झाड़ रहे हैं अपना। और नॉर्मलाइजेशन का भी ये फार्मूला बता रहे हैं, बाकी ये जब फाइनल रिजल्ट आने के बाद ही पता चलेगा कि क्या नॉर्मलाइजेशन है क्या कुछ है। तो ठीक है, ये अपडेट थी, यानी नई भर्ती है वो भी आपकी जल्दी ही और आने वाली है। और सीईटी के अंदर आपकी जो भर्ती होनी है वो भी क्या है दिसंबर या जनवरी के आसपास आपका सीईटी का एग्ज़ाम भी होने वाला है, जो चेयरमैन साहब के बयान के अनुसार। यही अपडेट थी भाई जो आप सभी के साथ शेयर करनी थी। अपडेट अगर आपको अच्छी लगी तो आप वीडियो को लाइक करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।